नमोव अमित्रों, कुछ दिनों से ऐसा प्रतीत हो रहा है, भारत में अपराध है ही नहीं, हो सकता है भारत में रामराध जा गया है, ऐसा लग रहा है, बड़े अपराध तो हो ही नहीं रहे, चोरी, डकैती, लूट मार, हत्या, बलातकार, यौन शोशन, भरष्टाचार, के विभिन राज्यों की पुलिस के पास, और भारत के न्यायलों के पास, छोटी-छोटी भूलों के लिए समय है, और इनी छोटी-छोटी भूलों के लिए, अथवा छोटे-छोटे जीव फिसल जाए, ऐसे घटनाओं के लिए भी इनके पास समय है, इनकी जाच करने के लि उनका राजनीतिक मत जो भी हो उनकी कला का तो मैं प्रशन सकूँ उनका एक बहुत बड़ा योगदान है उन्होंने भोजपुरी संगीत को एक ऐसी नई दिशा दी है जो अश्लीलता से दूर और एक गंभीर कला के साधन के रूप में भोजपुरी भाषा को प्रशस्त करती ह अन्य था लोगप्रियव जो भोजपुरी गाने हैं दुरभागेवश उनमें अश्टीलता ही थी मेरे अनुभाव में निया सिंग्राठोर ने अपने गीतों के माध्यम से भोजपुरी को एक सम्मान की दिशा में मोड़ा है जिसमें उनके गानों की पंक्तियां आप सुने तो एक कटाक्ष है व्यंग्य है भले ही उनका राजनितिक मत चो भी हो पर कला तो है मनोरंजन तो है टिकठी या कफन नोचत कुकुर विलारबा इन पंक्तियों से हमें नय शब सीखने को मिलते हैं भोजपुरी के मैं भोजपुरी समझ सकता हूं बोल नहीं सकता प्रशासन पर वरिक अटाक्ष करती है और लोगों का मनोरंजन करती है ऐसी एक लोक गाय का एक कलाकार के पास पुलिस नोटिस भेज रही है उनसे प्रशन पूछ रही है आपके गीत समाद में वह मनस्ते बढ़ा रहे हैं पुलिस के पास बहुत समय लगता है अन्या प्राद बंद हो कारेवाई की जाएगी यह स्वनर दिलाता है उस समय का दो सासर बारां की बात है जब असीम त्रवेदी नाम के एक कार्टून बनाने वाले को भारती प्रशासन ने आसिद्ध कर लिया था और उन पर सेडिशन देश दरोह का आरोप लगाया था जो पीछे हटा दिया गया जो निरस्त कर दिया गया आरोप नयायलों के द्वारा असीम त्रवेदी को कारवास तो नहीं हुआ पर एक नाम यह बहुत उठा था उन्होंने कुछ कार्टून मनाये थे जो आपति जनक आप जन्हे आसिद्ध कर रहे हैं और बड़े बड़े अपराधों की और आप ध्यान नहीं दे रहे हैं ऐसा नहीं है यह अभी हो रहा है यह होता आया है और भारत में किसी भी राज्य में जहां तक मेरा अभवरा है जहां तक मेरी जानकारी रहे है किसी भी राज्य में पुलिस प्रश इसा नाम जहां तक मुझे ध्यान आ रहा है उनको केवल इसलिए आसिद्ध कर लिया गया था उन्होंने एक इमेल अग्रेशित किया था जिस इमेल में दिनेश त्रिवेदी को रेल मंत्री पद से हटा कर मुकुल रॉय को उनके स्थान पर रेल मंत्री बनाए जाने पर और ममत स्थाब एनरजी के इस निरने पर चुटकी लेते हुए एक मीम थी इस इमेल को अग्रेशित करने के लिए उनको आसिद्ध कर लिया गया उनके साथ सत्तर वर्ष्ष से अधिक अवस्था के व्यक्ति को भी आसिद्ध कर लिया गया उन्हें एक रात पुलिस के सपास रखा गया फिर उन्हें छोड़ा गया फिर यह अभियोग वर्षों तक चला भारतिय दंड समिता के में जो इसमें जो धारा लगाए गई थी जो सूचना प्राध्योगी की अधिनियम दो सहसर की 66 उसको सरोचने आलने निरस्त कर दिया तो सहसर 15 वा 16 में पर यह अभियोग फिर भी चलता रहा और अभी कुछ ही दिनों पूर्व अंभिकेश महापात्र को इन आरपों से मुक्त किया गया है उनको निर्दोश गोशित किया गया है एक रसायन शास्तर पढ़ाने वाले को दस वर्षों तक एक अभियोग में घसीट जा रहा है हमारे नियायलों के पास बहुत समय है क्योंकि केवल और केवल चार करोड अभियोग नियायलों में लंबित हैं तो इसी कारण इतना समय है कार्टून आगे भेजने पर जो अभियोग चल रहा है जो विवाद चल रहा है उसको दस वर्ष लग रहे हैं उसके अथवा हो सकता भी पांच करोड भी हो गयों पांच करोड अथवा चार करोड अभियोग लंबित हैं यह उत्तर में भी होता है दक्षे में भी होता है पूर में भी होता है पश्चे में भी होता है और जो पिछले दो दिन की बात है वो तो और भी अधिक हास यास्पत है प पवन खेडा ने एक पत्रकार संमेलन में प्रधान मंतरी का नाम नरेंद्र गौतम दास, और फिर नहीं, नरेंद्र, दामोदर दास, और फिर उन्होंने चुटकी लेते हुए का काम गौतम दास का है, नाम दामोदर दास का है, ऐसा. इसे आप एक भद्दा चुटकुला ही कह सकते हैं इसे आप जैसे कहते हैं जोक इन पूर टेस्ट कह सकते हैं यद्यपी पवन खेडा ने शमाव याचना की उस समय भी की और अब भी कर ली है पर यह तो एक घटिया चुटकुला सुनाने के लिए अत्वा एक घटिया हाथ से सुनाने के लिए क्या आप किसी को विमान से उतार कर असम की पुलिस उनको आसिद्ध कर रही है क्या ये हाथ स्यास पर नहीं इस से घटिया चुटकुला क्या हो सकता है पवन खेडा कोई आतंकवादी तो नहीं है पवन खेडा ने जो कहा मेरी दृष्टी में वह इतना अपमांजनक भी नहीं है क्योंकि उन्होंने नाम बेगाड़ा तो नहीं केवल गौतम दास कहा और उनका व्यंग यह इस पर था गौतम अडानी और नरिंद्र मोदी के संबंधों पर तो इस प्रकार की बाते तो बहुत राहुल गांधी को रोम पुत्र कहे डाला था एक बार इसी भारत में माननी प्रधान मंत्री ने ही समसद भवन में एक महिला सामसद की हसी को पर चुट की लेते वे कहा रामायन सीरियल के पश्चात ऐसी हसी पहली बार सुनने में आई है तो अप्रत्यक्षरूप से उस महि पश्चात जाकियों आती है नेहरु के वह मशदों को तो नाम को लेकर ये बाते हैं जो बहुत उच सरका हास से तो नहीं है यह हास से को आप मध्यम सरका आत्वा एक घटिया सरका हास से ही कहेंगे किसी के नाम को लेकर उपनाम को लेकर पर क्या यह इतना गंभीर जैसा मैंने कहा भारत के न्यायलों में केवल चार करोड अभियोग लंबित हैं तो सुप्रीम कोट उच्चतम न्यायले के पास भी समय है इस पर विचार करें विमर्श करें और फिर कहें कि नहीं इनको बेल मिलनी चाहिए तो प्रतिभू मिलना चाहिए तो यह भारत में आज कल की सिती है आज कल की क्या यह तो सब समय की सिती है हम केवल विश्व गुरू करने का दंभ करते हैं हम अपने आपको लोक तंत्र की जन्व भूमी कहते हैं हम राम राज्य की पर एक बलपना करते हैं पर हमारी पुलिस राजनेताओं के हाथ की कटपुतली बनी हुई है और अपना मनता पे दे जिस प्रकार भारतिय उच्चितम ने आयले ने सुचना प्रवद्योगी के अधिनियम की धारा 66 को निरस्त कर दिया था जिस धारा के अनुसार किसी भी डिजिटल एक्विक्मेंट से किसी भी उपकरण से आप कोई भी जानकारी प्रसारित कर रहे हैं जो आप पति जनक हो तो आपको आसिद्ध किया जा सकता है उसी प्रकार मेरे विचार से एक उच्चतम नेयले को यह निरने भी देना चाहिए किन अपराधों पर अभियोग चलना चाहिए और किन पर अभियोग चलना ही नहीं चाहिए यदि हम लोकगीत गाइका के गीतों पर जाज करने लगे और उस पर आरोप लगाकर अभियोग चला दे अथ्वा किसी राजनेता के भले ही उन्होंने जानकर किया हो गह belleh अपराद हैं उन पर अभियोग चलाने का समय हमें कहां मिलेगा तो उच्छतम न्यायले को यह सोचना चाहिए विचार करना चाहिए किन अपरादों पर अभियोग चलना चाहिए किन पर अभियोग चलना ही नहीं चाहिए मैं न तो इस वक्तव में मैं न तो भाजपा का समर्थकूं न कॉंग्रेस का समर्थकूं मैं केवल भारत के एक नागरिक के रूप में अपने विचार सामने रख रहा हूँ क्या अंतर रह गया है भाजपा कहती है अपने आपको हम एक अलग राजनी तिक दल है पर जो पिछले कुछ दिनों में हो रहा है ने यहां से मुरा ठोड के साथ हो अध्वापावन खेडा के साथ हो यह स्वनर तो मुझे दो सहसरबारा कही आ रहा है जब असीम तुरिवेदी को आपने असिद्ध कर लिया था जब स्वामी रामदेव के जो उनने जो रामलीला मैदान में जो लोगों को बुलाया था उस पर पुलिस ने कारिवाई की थी तो यह सब बातें तो उसी समय का स्वनर दिला रही है तो अंतर क्या रहे गया और यह केवल भाजबा की बात नहीं है सभी राज्यों में किसी में किसी में अल्प है यही है पुलिस कठपुतली बनकर बैठ कही है जिन नेता के बारे में ने कहा जिनोंने राहूल गांधी को रोम पुत्र कहा था उनके निधन पर 21 वर्ष की एक बालेका ने फेस्बुक पर अथवा ट्विटर पर यह तो मुझे ध्यान नहीं है परंतो सोशल मीडिया पर एक टिप पणी कर दी मुंबई में बंद नहीं होना चाहिए और उस बालेका ही कहूंगा किस परश की थी उस समय और उसकी एक सहिली ने उस उस पर लाइक का बटन दबा दिया तो दोनों को पुलिस ने आसिद्ध कर लिए क्या भारत में फेस्बुक पोस्ट पर अत्वा ट्विटर पर कुछ लिखने के लिए किसी पर अभियोग चलना चाहिए हाँ यदि कोई कहे इदी किसी के tweet पर अत्वा यदी Facebook पर लिखने से अत्वा YouTube पर कुछ कहने से एदी कोई कोई हिंसा करने के लिए लोगों को उक्सा रहा हो तो बात दूसरी है पर ज़ी कौ निंदा कर रहा हो जबी कोई समीख्षा कर रहा हो यदि कोई विनोध कर रहा हो, यदि कोई कटाक्ष भी कर रहा हो, व्यंग भी कर रहा हो, भले वो घटियस सर का हो, अथ्वा अच्छ सर का हो, भले वो साहित्य की दृष्टी से उच्छ हो कोटी का हो, अथ्वा कुछ प्राकृत जनों की कोटी का हो, क्या इस पर अभियोग च समय का अधिकारी है यह विचार बनता है और इसी के साथ आज का वक्त तवे मैं समाप्त करता हूं आशा है आपको अच्छा लगा होगा नवह